सभी साथियों के एक बार फिर से Kamal Kishor Academy में जोरदार स्वागत और अभिनंदन है। साथियों, आशा करते हैं कि आप सभी पूर्ण रूप से स्वस्थ एवं कुशल होंगे। आज की ये क्लास आधुनिक भारत से संबंधित है। आज की क्लास में आपको तीन गवर्नर जनरलों का कार्यकाल बताया जाएगा और उनके कार्यों का अवलोकन किया जाएगा। तो बोर्ड पर आप देख सकते हैं, यहाँ तीन सेगमेंट आपको दिखाई पड़ रहे हैं। प्रथम सेगमेंट में lord Auckland, द्वितीय सेगमेंट में lord ellenborough और तीसरे में lord hardinge हैं। ये एक के बाद क्रमशः भारत के गवर्नर जनरल बने। तो परीक्षा उपयोगी समस्त फैक्टों को इसमें ब्रीफ किया गया है, जैसे कि आपको किसी अन्य स्रोत की आवश्यकता ना हो, एक ही स्रोत से आप सारे कंपटीशन को बेहतर तरीके से दे सकें। तो आइए प्रथम सेगमेंट में हम सभी देखते हैं lord Auckland अठारह सौ छत्तीस से अठारह सौ बयालीस। तो इनका जन्म कब हुआ था ये देखते हैं। पच्चीस अगस्त सत्रह सौ चौरासी में हुआ था बकिंघम केंट लंदन में, और इनकी मृत्यु एक जनवरी अठारह सौ उनचास हैम्पशायर लंदन में हुई थी। इनका मूल नाम क्या था? George Eden Earl of Auckland. इसके पश्चात आप देखते हैं कि चार्ल्स मेटकाफ के बाद इनको गवर्नर जनरल बनाया गया। तो जब ये गवर्नर जनरल बने तो इन्होंने क्या सुधार किए? सुधार के क्रम में आप देखते हैं बोर्ड पर लिखा गया है ब्लैक एक्ट। एक ब्लैक एक्ट पारित करके इन्होंने जो उस दौरान रंग भेद की नीति चल रही थी, अर्थात काले और गोरे में विभेद था, उस विभेद को सदैव के लिए इन्होंने समाप्त कर दिया। आगे अगला बिंदु लिखा हुआ है तीर्थ यात्रा कर समाप्त किया। तो तीर्थ यात्राओं पर जैसा कि मुगल काल में भी कर लगाया जाता था, दिल्ली सल्तनत में भी तीर्थ यात्राओं पर कर लगाया गया था, तो अंग्रेजों के समय में भी तीर्थ यात्रा कर लिया जाता था। तो एक अधिनियम पारित करके तीर्थ यात्रा कर को भी lord Auckland ने समाप्त किया। आगे आप बढ़ते हैं तो देखते हैं दुर्गा पूजा पर लगे प्रतिबंध हटाए गए। तो दुर्गा पूजा पर तत्कालीन परिस्थितियों में कुछ प्रतिबंध लगाए गए थे जिनको इनके द्वारा समाप्त किया गया। आगे सिंचाई के लिए इन्होंने नहरों का भारतवर्ष में जाल बिछाया और जैसे कि बेहतर तरीके से खेती की जा सके। वैसे भी आज आज के परिप्रेक्ष्य में भी आप जानते हैं कि भारत की कृषि मानसून पर निर्भर होती है, इसीलिए भारत के बजट को आप गैम्बलिंग ऑफ मानसून कहते हैं। तो उस दौरान ऐसा प्रयास अनोखा ही रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं भारतीयों को डॉक्टरी की पढ़ाई के लिए विदेश जाने की अनुमति इंग्लैंड के संसद द्वारा इन्होंने दिलाई कि अगर भारत में कोई ऐसी डॉक्टरी की पढ़ाई करना चाहता है तो बाहर जाकर के पढ़ाई कर सकता है, ऐसा प्राविधान किया गया। आगे आप देखते हैं कि अठारह सौ उनतालीस में कलकत्ता से दिल्ली तक शेरशाह सूरी के शासनकाल में जो उन्होंने सड़क बनवाई थी, उस सड़क का इन्होंने पुनर्निर्माण कराया और उसका नाम इन्होंने रखा Grand Trunk Road, G T Road. तो ये जीटी रोड की अवधारणा ये lord auckland के समय की है और ये बार बार पूछा जाता है आपसे, बहुत ही परीक्षा उपयोगी फैक्ट है। आगे जब हम आप बढ़ते हैं तो देखते हैं कि इनके शासनकाल में संधि, तो इनके शासनकाल में एक संधि होती है जिसे त्रिगुट संधि कहते हैं और इस त्रिगुट संधि में कौन लोग शामिल हैं बोर्ड पर मैंने लिख दिया है, आप देख सकते हैं। इसमें अंग्रेज शामिल थे और इसमें शाह शुजा। ये शाह शुजा कौन था? ये अफगानिस्तान का भगोड़ा शासक था, इसकी सत्ता वहां छीन ली गई थी और वहां से ये भाग निकला था। और रणजीत सिंह जो पंजाब के शासक थे, लेकिन बाद में वो संधि से बाहर निकल गए थे। इस संधि का परिणाम क्या हुआ कि इस संधि का परिणाम यह हुआ कि अंग्रेजों को प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध लड़ना पड़ा था। तो आइए इनके शासनकाल में युद्ध की चर्चा अगर हम करते हैं तो संधि के उपरांत जो उसका परिणाम निकला है वो युद्ध के रूप में निकला है। तो प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध आप देख रहे हैं अठारह सौ उनतालीस से अठारह सौ बयालीस के बीच में होता है। अब ये युद्ध क्यों हो रहा है ये समझना बहुत जरूरी है। इसकी थोड़ी सी पृष्ठभूमि में हम जाना चाहेंगे और आपको बताना चाहेंगे। तो पृष्ठभूमि ये है कि अठारह सौ छब्बीस में शाह शुजा का जो सेनापति था उसका नाम था दोस्त मोहम्मद, उसने अफगानिस्तान की सत्ता पर कब्जा कर लिया। और तब अफगानिस्तान का जो पूर्व शासक था शाह शुजा, वो अंग्रेजों के संरक्षण में चला आया और उसके विरुद्ध युद्ध की तैयारी करने लगा। तब ऐसे में होता क्या है कि आप देखते हैं बोर्ड पे अठारह सौ उनतालीस में अंग्रेजों ने अफगानिस्तान पर आक्रमण कर दिया। जब अफगानिस्तान पर आक्रमण किया तो इस आक्रमणकारी सेना को वहां एक संज्ञा दी गई, कहा गया सिंधु सेना। तो कभी-कभी ये बहुत ही गूढ़ फैक्ट है, जल्दी मिलता नहीं पुस्तकों में। तो सिंधु सेना के नाम से संबोधित किया गया इस आक्रमणकारी सेना को। और भीषण लड़ाई के उपरांत अंग्रेजों को जीत हासिल हुई और शाह शुजा को पुनः अफगानिस्तान की गद्दी पर आसीन किया गया। लेकिन अफगानिस्तान की जनता अंग्रेज विरोधी थी और अंग्रेजों का संरक्षण लेकर सिंहासन प्राप्त करने वाले शाह शुजा के भी विरोधी हो गई। ऐसे में विद्रोह कर दिया और विद्रोह करने के बाद इन आक्रमणकारियों और शाह शुजा सभी को अफगानिस्तान से बाहर खदेड़ दिया और जो भी जहां मिला उसकी निर्मम हत्याएं की गईं। और ऐसे में आपको आप देखते हैं कि दोस्त मोहम्मद का जो पुत्र अब अकबर खान था, उसने इन भागते हुए सिपाहियों को कैद किया और उसकी कैद में ही बहुत सारे लोगों ने दम तोड़ दिया। ऐसे में एक व्यक्ति बचता है, डॉक्टर ब्राइडन। डॉक्टर ब्राइडन जीवित बच जाता है और वही इस घटना का जीवित चित्रण करता है। तो आपको lord auckland के बारे में सारी सूचना दी जा चुकी है। अब हम लोग अगले गवर्नर जनरल की ओर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आपका अगला गवर्नर जनरल है lord ellenborough और उसका जो कार्यकाल है वो अठारह सौ बयालीस से अठारह सौ चौवालीस तक है। तो उसका जन्म कब हुआ था? आठ सितंबर सत्रह सौ नब्बे यूनाइटेड किंगडम में हुआ था और उसकी मृत्यु बाईस दिसंबर अठारह सौ इकहत्तर ग्लूसेस्टरशायर यूनाइटेड किंगडम में। और उसका मूल नाम क्या था? एडवर्ड लॉ था और उसे फर्स्ट अर्ल ऑफ एलनबरो भी कहा जाता था। तो आइए उसके शासनकाल में बातें क्या हो रही हैं ये देखते हैं। तो आप देखते हैं जो यहां पर युद्ध स्टार्ट हुआ था वो उसके शासनकाल में जाके समाप्त होता है, अर्थात अठारह सौ बयालीस में प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध उसके शासनकाल में समाप्त हो रहा है। उसके बाद आप देखते हैं कि अठारह सौ तैंतालीस में उसने दास प्रथा को प्रतिबंधित किया और उस किसके द्वारा? अधिनियम पांच के द्वारा। तो कभी कभार यह भी पूछा जाता है कि किस अधिनियम के द्वारा दास प्रथा को समाप्त किया गया है, तो अधिनियम पांच के द्वारा। और वो कब पारित हुआ था? अठारह सौ तैंतालीस में। आगे आप देखते हैं एक बड़ा प्रकरण आपको दिखाई पड़ रहा है, सिंध विलय। तो सिंध अंग्रेजों के संरक्षित राज्यों में शामिल था और यहां का जो रेजिडेंट था वो चार्ल्स नेपियर था। तो एलनबरो की मंशा हुई कि क्यों ना सिंध को विलय कर लिया जाए। उसने एलनबरो को कहा कि आप सिंध विजय, सिंध का विलय सुनिश्चित करें। उसकी आज्ञा पाकर चार्ल्स नेपियर ने सिंध को अंग्रेजी साम्राज्य में शामिल कर लिया। ऐसे में बॉम्बे टाइम्स समाचार पत्र ने नेपियर के बारे में लिखा कि हमें दुख है कि यह व्यक्ति अंग्रेज है और इसने एक युग को कलंकित कर कर दिया। आगे स्वयं आप नेपियर्स का विचार आप देखेंगे कि नेपियर स्वयं सिंध विलय के बारे में क्या कह रहा है। तो अठारह सौ तैंतालीस में जो सिंध को विलय किया जा रहा है उसके संदर्भ में नेपियर का कहना था कि हमें ऐसा करने का अधिकार नहीं है, परंतु ऐसा करना लाभदायक, उपयोगी, मानवतापूर्ण नीचता होगी। तो उसके कथन से अंदाजा लगाया जा सकता है कि सिंध का विलय कितना अमानवीय था। और इसी कृत्य की वजह से lord ellenborough को ब्रिटेन गवर्नमेंट द्वारा वापस बुला लिया जाता है। लेकिन अपने ही शासनकाल में उसके द्वारा एक कार्य और किया गया था, वो था ग्वालियर की विजय। ग्वालियर में उस समय जो शासिका थी वो कौन थी? ताराबाई थी। बोर्ड पर आप देखें ताराबाई लिखा हुआ है। कौन थी ताराबाई? तो ताराबाई दौलतराव सिंधिया की पत्नी थी और इनके कोई पुत्र नहीं था। ऐसे में इन्होंने एक बच्चे को दत्तक पुत्र ले लिया और उसका नाम क्या था? लिखा हुआ है बोर्ड पे, दत्तक पुत्र जयाजी सिंधिया। तो जयाजी सिंधिया दत्तक पुत्र के रूप में लिया गया, परंतु अंग्रेजी कानून के हिसाब से वो वैध उत्तराधिकारी नहीं था। ऐसे में lord ellenborough के द्वारा ग्वालियर पर कब्जा जमा लिया गया। इस प्रकार इन्होंने ग्वालियर को हस्तगत कर लिया। तो इसके शासनकाल में बहुत सी महत्वपूर्ण घटनाएं घटी, आगे चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पूर्व हम अगले गवर्नर जनरल पर चलते हैं जिनका नाम है lord Hardinge. Lord Hardinge का जो कार्यकाल है वो अठारह सौ चौवालीस से अठारह सौ अड़तालीस है और इनका जन्म तीस मार्च सत्रह सौ पचासी में रोथम केंट इंग्लैंड में हुआ था और इनकी मृत्यु चौबीस सितंबर अठारह सौ छप्पन एंटब्रिज बेल्स केंट इंग्लैंड में हुई थी। और इनका जो मूल नाम है वो हेनरी हार्डिंग था, या इन्हें फर्स्ट विस्काउंट हार्डिंग भी कहा जाता है। तो आगे बढ़ते हैं, इनके कार्यों के बारे में देखते हैं। इन्होंने भी बहुत सारे अनूठे कार्यों को अंजाम दिया था। तो पहली बात देखते हैं कि एलनबरो को जब वापस बुला लिया जाता है तो इस lord हार्डिंग को भारत का गवर्नर जनरल बनाकर भेजा जाता है। और ये ऐसा पहला व्यक्ति है जो स्वर्ण मंदिर में बिना जूता उतारे पहला व्यक्ति जो उसका चक्कर लगाता है। तो समझ सकते हैं कि दूसरे धर्म का सम्मान कहीं से भी नहीं किया जा रहा है। आगे आप बढ़ते हैं तो देखते हैं इनका जो दूसरा कार्य है वो ये है कि नियुक्तियों में इन्होंने अंग्रेजी भाषा की अनिवार्यता लागू कर दी। इन्होंने अब कर्मचारी की जो नियुक्तियां होंगी उसमें अंग्रेजी भाषा अनिवार्य थी कि अंग्रेजी व्यक्ति को आनी चाहिए। आगे इन्होंने इन्होंने क्या किया, इन्होंने भारतवर्ष में स्टैंडर्ड यूनिट का प्रचलन किया। मापतौल की जो स्टैंडर्ड यूनिट है उसका प्रचलन इनके समय से भारतवर्ष में प्रारंभ होता है। उसके बाद इनके शासनकाल में ही सूरत में नमक विद्रोह होता है और उस विद्रोह का प्रभाव इतना हुआ कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को नमक कर को आधा करना पड़ा और नमक कर जब आधा कर दिया जाता है तो विद्रोह स्वतः समाप्त हो जाता है। उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे लिखा हुआ है बोर्ड पे नर बलि प्रथा को प्रतिबंधित किया। तो बार बार और सारे गवर्नर जनरल के कार्यकाल में भी नरबलि प्रथा की हम चर्चा किए हैं, तो उसको बेहतर तरीके से अवलोकन कर देंगे। कभी कभी जब परीक्षा में पूछा जाता है तो एक से अधिक गवर्नर जनरल दे दिए जाएंगे और उसमें पूछ लिया जाएगा कि किसके कार्यकाल में प्रतिबंधित किया गया है, तो उसमें आपको मालूम होना चाहिए कि कौन कौन गवर्नर जनरल हैं जिन्होंने ये कदम उठाया। लेकिन जब पूरे वीडियो का अवलोकन आप करेंगे तभी इस फैक्ट को आप पकड़ पाएंगे। और ज़रूरी है कि आप एक नोटबुक लेकर के बैठें और इस लेक्चर को देखें, जैसे कि आप अपना स्वयं का एक नोट्स भी बना सकें और इससे मेरा स्वयं का जो प्रयास है आपके लिए वो सार्थक होगा। तो नरबलि प्रथा की हम बात कर रहे थे कि प्रतिबंधित की गई, तो ये नरबलि प्रचलित कहाँ पर थी? ये मध्य भारत में एक जनजाति रहती थी जिसे खोंड जनजाति कहते थे। तो खोंड जनजातियों में नरबलि की प्रथा प्रचलित थी। उसके बाद इनके द्वारा बालिका शिशु हत्या पर भी रोक लगाई गई। तो बालिका शिशु हत्या की ज्यादा घटनाएं ये राजपूताने में होती थीं, राजस्थान में होती थीं। जब मध्यकालीन भारत का इतिहास आपको पढ़ाया जाएगा तब वहां पर आपको इन फैक्टों से अवगत कराएंगे कि क्यों राजपूताने में बालिका शिशु की हत्या कर दी जाती थी। आगे आप अगला फैक्ट देखेंगे कि lord हार्डिंग के शासनकाल में प्रथम आंग्ल सिख युद्ध होता है और ये युद्ध का जो सत्र है, जो समय है, वो अठारह सौ पैंतालीस से अठारह सौ छियालीस के बीच में है। और इस युद्ध में पूर्ण रूप से सिख हार जाते हैं और उनको एक संधि से गुजरना पड़ता है, जिस संधि का नाम है लाहौर की संधि। और ये लाहौर की संधि होती है अठारह सौ छियालीस में। तो इस प्रकार आपने इन तीनों गवर्नर जनरल्स के बारे में बेहतर तरीके से समझने का प्रयास किया। एक बार परीक्षा उपयोगी फैक्टों को हम पुनः रीमेमोराइज आपको कराना चाहेंगे। जैसे कि आप देखेंगे कि इसे इसका जो मूल नाम है वो George Eden Earl of Auckland, और उसके बाद आप देखेंगे कि इसने ब्लैक एक्ट पारित किया। ब्लैक एक्ट में हम बता चुके हैं आपको, आप समझ रहे हैं क्या हुआ उसमें। तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिया, सिंचाई के लिए नहरों का निर्माण कर रहा है, डॉक्टरी की पढ़ाई के लिए विदेश जाने की अनुमति दे रहा है, और शेरशाह सूरी के जो मार्ग का पुनर्निर्माण करा के ग्रांड ट्रंक रोड उसका नाम रख रहा है। आगे आप बढ़ते हैं, त्रिगुट संधि किया है। त्रिगुट संधि में कौन शामिल है वो आपको बताया जा चुका है। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध इसके समय में ही स्टार्ट होता है। आगे आप बढ़ते हैं, lord ellenborough में मेन फैक्ट को आप देखते हैं तो उसका मूल नाम एडवर्ड लॉ या फर्स्ट अर्ल ऑफ एलनबरो है। और वहां पर आपको जो सबसे महत्वपूर्ण बात दिखाई पड़ रही है कि प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध समाप्त हो रहा है। उसके साथ ही दास प्रथा प्रतिबंधित हो रही है अधिनियम पांच के द्वारा।
और सिंध का विलय भी करवा रहा है चार्ल्स नेपियर के द्वारा। ये चीज आपको मिल रही है। इसके साथ ही ग्वालियर का विलय भी हो रहा है। उसके बाद आप अगले पर पढ़ते हैं लॉर्ड हार्डिंग पर, वहां देखते हैं कि उसका मूल नाम हेनरी हार्डिंग या फर्स्ट विस्काउंट हार्डिंग है और एक इकलौता व्यक्ति है जिसने बिना जूता उतारे अमृतसर में आप देख रहे हैं कि स्वर्ण मंदिर का चक्कर लगाया था और नियुक्तियों में अंग्रेजी भाषा की अनिवार्यता पर बात कर रहा है और भारत में स्टैंडर्ड यूनिट उपयोग में लाई जाने लगी और इसके साथ ही ये नर बलि प्रथा को प्रतिबंधित कर रहा है और बालिका शिशु हत्या पर भी रोक लगा रहा है। साथ में इसके शासनकाल में प्रथम आंग्ल सिख युद्ध हो रहा है। तो इतने महत्वपूर्ण फैक्टों को आप आशा करते हैं कि आत्मसात कर चुके कर चुके होंगे। अब आज का लेक्चर यहीं समाप्त होता है और अगले लेक्चर में आपको लॉर्ड डलहौजी के संदर्भ में बेहतर जानकारी दी जाएगी। तो आज के क्लास में इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।